मुंबई की माया नगरी में इंदौर का नाम रोशन करने वाले जाने माने मीडिया प्रोफेशनल लव पालीवाल का मानना है कि टेलीविजन हो या रुपहला पर्दा, सभी को कोरोना ने बदला है। इसके साथ ही कई टीवी चैनल्स के लिए काम कर चुके लव का कहना है कि वेब सीरीज में भी सेंसरशिप होनी चाहिए ताकि समाज को नई दिशा मिल सके। देखिए खास रिपोर्ट। लव पालीवाल ने इंदौर के ईएमआरसी से पढ़ाई करने के बाद मुंबई का रुख किया, जहां उन्होंने नई बुलंदियां हासिल की। शुरुआती दिनों से ही बीबीसी, स्टार टीवी नेटवर्क और यूटीवी समेत कई बड़े मीडिया ब्रांड में अपनी क्रिएटिविटी का लोहा मनवाया। झलक दिखला जा, इमोशनल अत्याचार, इंडियाज डांसिंग सुपरस्टार समेत कई पॉपुलर वेब सीरीज भी ये टीवी इंडस्ट्री और डिजिटल प्लेटफॉर्म को दे चुके हैं।
मायानगरी मुंबई में जाने का ख्वाब तो हर हिंदुस्तान का युवा रखता है, लेकिन बहुत कम ऐसे बाशिंदे होते हैं जो वाकई में मायानगरी की तमाम माया को पार करके मुंबई में अपना एक मुकाम हासिल करते हैं। और इंदौर, जिसे कि मिनी मुंबई की संज्ञा भी दी जाती है, एक ऐसा ही नाम और एक ऐसा ही युवा चेहरा मिनी मुंबई से भी मुंबई के लिए उड़ान भरता है और जब वो वहाँ पर ग्लैमर इंडस्ट्री, टेलीविज़न इंडस्ट्री पर पहुँचता है तो अपनी एक अमिट छाप भी छोड़ता है। क्या क्रिएटिव जगत और क्या प्रोडक्शन जगत और क्या डायरेक्शन की लाइन, तमाम तरह के अनुभव वो साझा करता है और सीधे तौर पर कहा जाए तो टेलीविज़न इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान भी बनाते हैं। जी हाँ, इस चेहरे का नाम है लव पालीवाल, जो कि सीधे तौर पर इंदौर से गहरा नाता और रिश्ता तो रखते ही हैं, लेकिन मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री की बात करें, टेलीविज़न इंडस्ट्री की बात करें तो लव पालीवाल का नाम जाना पहचाना है। आज वो हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत सारे मसलों पर बात करने वाले हैं और ख़ासतौर पर ये जो कोरोना का संक्रमण काल चल रहा है, ऐसी चुनौतीपूर्ण हालातों में इंडस्ट्री कितनी बदलने वाली है और आने वाले कल में किस तरह से टेलीविज़न इंडस्ट्री और तमाम तरह की ग्लैमर इंडस्ट्री का भविष्य एक नई दिशा को पकड़ने वाला है, तमाम मसलों पर बात करते हैं। सबसे पहले लव जी, इंदौर को कितना मिस करते हैं? मुंबई जाने के बाद क्या मिनी मुंबई की कभी याद सताती है और जब जब मिनी मुंबई आते हैं तो क्या मुंबई को भी मिस करते हैं?
हम्म, आपके सवाल में आपका जवाब है और और कितना का पैमाना थोड़ा सा मुश्किल है बताना बट याद बहुत आती है। और जब वहाँ रहते हैं तो यहाँ की याद आती है, यहाँ रहते हैं तो वहाँ की याद आती आती है और क्योंकि ये इंसानी फितरत है, ये तो कुछ कर नहीं सकते। लेकिन अ, हमेशा मैं यही बोलता हूँ और जब भी बोलता हूँ कि कर्म भूमि मुंबई है, जन्मभूमि इंदौर है, वो वैसे ही रहेगा। दोनों का अपना प्यार है, अपना सम्मान है, वो वैसे ही है।
लव जी, क्या कहना चाहेंगे? आप एक मल्टी डायमेंशनल पर्सनालिटी हैं, आपने क्रिएटिव जी जी आप आपने अपने क्रिएटिव जगत में भी काम किया, टेलीविज़न से भी लगातार कई सालों तक आप जुड़े रहे, अब भी इंडस्ट्री में आप अपना एक अलग योगदान दे रहे हैं।
आपने कहा वो तो मैं तो मैं जी जी। हम्म।
किस तरह से देखते हैं इस दौर को और क्या लगता है कि आने वाले कल में इस इंडस्ट्री में कई नित नए रंग देखने को मिलने वाले हैं?
इवॉल्व होता रहेगा टाइम, मतलब जैसे हम लोग पढ़ते भी हैं ना कहीं कि अ, प्रकृति का नियम है चेंज आना। सो वो तो होता रहेगा, इवॉल्व होगा। और जो कोरोना काल और कोविड नाइन्टीन इम्पैक्ट जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये तो पूरी दुनिया को बदल रहा है, पूरी दुनिया को बदल रहा है, समय से पहले बदल रहा है और और बुरे तरीके से भी और अच्छे तरीके से, हर तरीके से बदल रहा है। समझदार इंसान वही या समझदार कम्युनिटी वही जो ये हर बुरे कठिन समय में भी कुछ अच्छा देख देख पाए, उसी को समझदारी बोलते हैं। और वहीं पे इंसान और बंदर में अंतर क्या होता है, वही होता है ना कि इंसान इवॉल्व हो सकता है। भगवान ने इतने सोच समझ हमें दी है कि हम हर परिस्थिति से इवॉल्व हो जाते हैं। आपके सामने ये ये वही युग है, ये वही टाइम है, ये वही साल है जब हम फरवरी मार्च महीने में जब हमारे सामने कुछ खबरों में आ रहा था कि ये कुछ ऐसा वायरस आया है और सौ डेढ़ सौ लोग चल बसे हैं देश में, तो लोग दुखी हो रहे थे। आज का टाइम वो है, चार महीने के अंदर एवरेज साढ़े सात सौ से आठ सौ लोग गुजर रहे हैं और लोग रक्षाबंधन मना रहे हैं और अयोध्या पूजा हो रही है और दिवाली के जैसे दिए बन रहे हैं और लोग एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं। तो इसको, इसी को बोलते हैं इवॉल्व हो गए। अब सोचने वाले के ऊपर है वो कि आपको दुखी भी होना है और आपको चैलेंजेस एक्सेप्ट करके आगे भी बढ़ना है और आपको आने वाले कल को फेस भी करना है, क्योंकि कोई छोटी बात तो नहीं है साढ़े सात सौ आठ सौ लोगों का जाना एक दिन में। बट बट ये सच्चाई है। तो ये सबसे बड़ा उदाहरण है कि किसी भी परिस्थिति से आ, आ, सोच के, मतलब मानसिक तौर पे डट के आगे निकलना, ये इंसानी फितरत है। इसलिए इंसान है हम लोग, इसके लिए हम लोग जहाँ थे वहाँ से यहाँ पहुँचे हैं नोवेट के ज़माने से, तो यही है।
बिल्कुल। मीडिया इंडस्ट्री कितनी बदलेगी? आपको लगता है कि ये जो न्यू नॉर्मल का दौर आएगा, इसमें मीडिया इंडस्ट्री में क्या वेरिएशंस आप देख रहे हैं, क्या महसूस कर पा रहे हैं, क्योंकि मुंबई से बहुत नज़दीक से, बहुत करीब से आप जुड़े हैं।
अ, समय बहुत ख़राब है, अ, सिर्फ मीडिया इंडस्ट्री के लिए नहीं है, हर इंडस्ट्री के लिए समय ख़राब है। और मीडिया इंडस्ट्री के लिए इसलिए ज़्यादा ख़राब है क्योंकि लाइब्रेरी कंटेंट पे आप कब तक, आर्काइव कंटेंट पे आप कब तक चैनल चलाओगे? जो इतने सालों की मेहनत से जो चैनल्स बने हैं, इतने सालों की मेहनत से जो शोज़ की जीआरपी टीआरपी के भरोसे एक एक प्लेटफॉर्म, एक बेंचमार्क स्टैब्लिश किया है, आज आज सबका अस्तित्व खतरे में है, सबका सर्वाइवल का क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि रूट शूट रुका हुआ है, कंप्लायंस इतने ज़्यादा हैवी हैं क्योंकि कंप्लायंस ज़रूरी है, सुरक्षा भी ज़रूरी है और बिजनेस भी आगे होना है। तो हर दिन, हर हफ्ता, हर महीना हमारे यहाँ सोचा जाता है कि किस तरीके से बिज़नेस को एज़ यूजुअल रन किया जाए और सबकी सिक्योरिटी को, सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए। और लेकिन बहुत कुछ बदल जाएगा। जिस तरीके से कंज्यूमर कंटेंट एब्जॉर्ब करेगा और थिएटर्स को आप बात कर लो, थिएटर्स में मतलब।
ये वो टाइम मुझे लगता है कि इंसानी फितरत होती है कि महीना, दो महीना, छः महीना, five year board meeting planning, ये सब चीज़ें बहुत लोगों ने करके रखी है, इसकी आदत पड़ गई थी। इंसान को लगने लग गया था कि सब कुछ मेरे कंट्रोल में है, कंपनीज़ को लगने लग गया था, कॉर्पोरेट जायंट्स को लगने लग गया था सब कुछ मेरे कंट्रोल में है और जैसा हम चाहेंगे वैसा होगा। लेकिन कोविड ने ये एहसास दिला दिया है कि किसी के कंट्रोल में कुछ नहीं है, अब जो होगा स्क्रैच से होगा और जैसा होगा वैसे आपको उससे उभरना होगा। तो आज आप और मैं बैठ के अगर कोशिश भी करें कि एक साल बाद क्या होगा मीडिया इंडस्ट्री का, तो कोशिश ही कर सकते हैं हम, सच्चाई तो नहीं पता रहेगी क्योंकि बहुत तेज़ी से बदल रहा है। और जो जो लोग अंदर हैं, जो बाहर हैं और जो बड़े-बड़े ज्ञाता हैं, उन्हें भी नहीं पता कि कितनी तेज़ी से समय बदल रहा है।
लव जी, एक सवाल मेरे जहन में था कि इन दिनों जो है वेब सीरीज़ का दौर देखने में आ रहा है। अ, लोग जो है रुपहले पर्दे से ज़्यादा जो है पहले टेलीविज़न में विश्वास करते थे, अब टेलीविज़न के बाद मोबाइल मीडियम पर आ गए, इंटरनेट की तरंगों पर जो वेब सीरीज़ लॉन्च हो रही है उस पर लोगों का बहुत ज़्यादा ध्यान है। लेकिन ऐसा देखने में आता है कि वेब सीरीज़ के मामले में जब जब कंटेंट को मॉनिटर किया जाता है तो वहाँ पर सेंसरशिप जैसी कोई चीज़ नज़र नहीं आती। आपको लगता है कि ये सोसाइटी पर एक गलत इम्पैक्ट डाल रही हैं या ये आने वाले समय में समाज को एक गलत दिशा की तरफ मोड़ सकती हैं? आपका व्यक्तिगत राय क्या है, व्यक्तिगत अनुभव क्या है इसे?
मेरी सी आप में और मेरे में जो कॉमन बात है ना, हम लोगों में, हम लोग कंज्यूमर भी हैं और हम लोग कंटेंट क्रिएट भी करते हैं और कंटेंट क्रिएट करने वालों के साथ काम भी करते हैं। तो अ, मुझे पर्सनल, आपने बोला व्यक्तिगत राय, तो पर्सनली मैं हमेशा इस तरह के प्रश्न से परेशान भी रहता हूँ और लोगों को भी परेशान पाता हूँ, आसपास लोगों को, क्योंकि क्या होता है कि टेलीविज़न में ना एक अ, हमें सबसे कंटेंट कौन से प्लेटफॉर्म पे जाना है, बनाने वाले तो हम ही लोग हैं, हिंदुस्तानी लोग हैं। ऐसा तो नहीं है कि बाहर से आ रहा है, जो बाहर से आ रहा है उस पर भी कंट्रोल हमारा है कि हमें क्या लेना है, क्या नहीं लेना है और क्या दिखाना है, क्या नहीं दिखाना है। लेकिन एक सेंसरशिप की एक जो परिभाषा है वो बड़ी कठोर तरीके से ली जाती है, क्योंकि सेंसरशिप के नाम पे ये समझा जाता है कि सिर्फ सेंसर यानी काटना, यानी आपने अगले सामने ने किसी ने कुछ कंटेंट बनाया है और मुझे उसको देख के मुझे डिसाइड करना है कि ये दिखाने लायक है या नहीं है। मुझे उससे ज़्यादा सेंसरशिप का रोल ये लगता है कि एक जवाबदारी वाला रोल होता है और ये रोल ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्री के ज़रिए आज तक टेलीविज़न में जो फॉलो होता आया है, और ज़रूरत पड़ने पे मिनिस्ट्री और गवर्नमेंट ने आगे आके वो चैनल्स जो बाहर के देशों से रिले हो रहे थे हिंदुस्तान में, उनको भी रोक लगाई थी एक टाइम पे, जब गवर्नमेंट आई थी और बीजेपी सरकार आई थी, शायद मुझे याद है वाजपेयी जी के टाइम पे। तो ये चीज़ हम देखते आए हैं ट्रेंड, क्योंकि जितना jawabdari देखने वाले का बनता है उतना jawabdari कंटेंट बनाने वाले का बनता है, उतना jawabdari सरकार का बनता है, गवर्नमेंट का बनता है कि इस देश का कल्चर क्या है, इस देश का सोशल सिस्टम क्या है, अ, किस तरीके हमारी हिस्ट्री क्या है, हमारा कल्चर क्या है और हम कितने तैयार हैं किस तरह के कंटेंट को एब्जॉर्ब करने के लिए, और हमारी पॉपुलेशन कितना मैच्योर्ड है उस चीज़ों को एब्जॉर्ब करने के लिए। ये कल्चर से फ़र्क पड़ता है।
सोशल अपब्रिंगिंग से फ़र्क पड़ता है। अब ये चीज़ कहीं मिस हो रही है। वो मिस ऐसे हो रही है कि क्योंकि आपके टेलीविज़न के अंदर तो एक फ्रेमवर्क है कि ये नियम कायदे कानून है, इनके हिसाब से आपको कंटेंट आना चाहिए। उसके बावजूद नागिन वगैरह हम लोग देखते हैं और हम लोग देखने वाले देखते हैं और हंसने वाले हँसते हैं कि ये क्या हो रहा है, बट ठीक है। लेकिन जब वेब सीरीज़ की बात आती है तो ये डिबेट जब से वेब सीरीज़ का मार्केट शुरू हुआ है और बूम किया है इंडिया इंडिया में, तब से ये डिबेट चल रही है कि आ, क्या गवर्नमेंट इंटरफेयर करेगी। फिर गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है, कंप्लेंट्स जाती है, तो ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये बोलते हैं कि नहीं, आ, हम अपने कंटेंट को खुद स्कैन करेंगे, मॉनिटर करेंगे, पुलिस करेंगे। और वो पुलिसिंग जो है वो सब्जेक्टिव हो जाती है। आप बनाने वाला और पुलिसिंग करने वाला जब एक ही शख्स है तो आप ईमानदारी कहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हो। और, और वो डिबेट आज भी चल रही है। अब क्योंकि समय से तेज़ी से चल रहा है वेब सीरीज़ का कंटेंट का आना हमारे सिस्टम में, और उतनी तेज़ी से कंप्लायंस, उतनी तेज़ी से मिनिस्ट्री अपना डिसीजन नहीं ले पा रही है। ये आए, हर चार महीने में एक खबर आती है कि कड़े नियम लागू होंगे। हम खबरों में पढ़ते हैं, आप ही लोग लिखते हो, बनाते हो, बट वो दिखता <laughs> पता नहीं कब लागू होंगे, पता नहीं। सो, लेकिन है दिक्कत की बात वहाँ है कि कंटेंट बनाने वाले भी हम ही लोग हैं, हिंदुस्तानी हैं। तो जिस जब जब कोई इस तरह का कंटेंट वेब सीरीज़ पे आता है जो कि सारे थ्रेशोल्ड्स, सारी सीमाएँ लांग जाता है, वो बज़ क्रिएट करता है, वो वो पीआर स्टंट होते हैं। और ये यही थोड़ा सा चीप स्टंट है ना, यही समाज के लिए अच्छे नहीं है।
अच्छा, क्या लगता है ये ये जो वेब सीरीज़ हैं ये टेलीविज़न को भी और फिल्म के रूप पहले पर्दे को भी नुकसान पहुंचाएँगी आने वाले दिनों में? क्योंकि शॉर्टकट का ज़माना है, नाम आदमी शॉर्टकट से कमाना चाहता है, पैसा शॉर्टकट से कमाना चाहता है, और अब तो एंटरटेनमेंट भी इन वेब सीरीज़ के ज़रिए शॉर्टकट से आने लगा है, मिलने लगा है। तो क्या ये शॉर्टकट कहीं लगता है कि जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्री है उसको अफेक्ट करेगा? आपको लगता है, महसूस करते हैं आप ऐसा कुछ?
इफ़ेक्ट करने का पैमाना आपका क्या बिजनेस से है या किस तरीके के?
ओवरऑल कंटेंट वैल्यू से।
नहीं, मुझे नहीं लगता, सबकी अपनी जगह है। जैसे हम इंदौर में अभी, ठीक है, मैं एक छोटे शहर से जाके आया, मेरे रिश्तेदार रहते हैं वहाँ, वो और छोटा डिस्ट्रिक्ट है एमपी राजस्थान बॉर्डर पे, और हम बॉम्बे में काम करते हैं, तो हम तो हर तरीके के कंज्यूमर बिहेवियर को नोटिस करते हैं और हम ताजुब भी करते हैं कि अच्छा बॉम्बे में हमको लगता है देख के कि अच्छा ये चल रहा है, लेकिन यहाँ पे तो कुछ और ही चल रहा है। तो हर कंटेंट का अपना मार्केट है, अपना कंज्यूमर है। सो और अगर आप स्टडीज़ भी देखो तो जितना आपका प्राइम टाइम है, प्राइम टाइम टेलीविज़न पे ड्राइव करने वाली ऑडियंस किधर बैठी है? हिंदी भाषी सेंट्रल इंडिया और नॉर्थ इंडिया में बैठी है। ये सेंट्रल नॉर्थ इंडिया में जो लोग देखते हैं वही रेटिंग्स हमें पता चलती है, वही रेटिंग्स हमें मालूम पड़ती है तो हम वही हमारे लोग बनाते हैं, तो वो एक साइकिल है। अब फिर मोबाइल में आ गया कंटेंट, तो मोबाइल घर घर पहुँच गया, हर बच्चे के पास आ गया, तो अब वो जो चाहे वो देख रहा है। सो चिंता की बात यहाँ है कि हम नहीं बचाएँगे या हम नहीं ध्यान रखेंगे तो कौन रखेगा। तो एग्जाम्पल के तौर पे एक बड़े प्रोड्यूसर हैं, बहुत उनका नाम बार बार आता है क्योंकि जिस तरह का कंटेंट वो अपने प्लेटफॉर्म पे दिखाते हैं और उस पर काफ़ी पुलिस फाइल कंप्लेन भी होती है, काफ़ी हल्ला मचता है, काफ़ी न्यूज़ में बातें होती हैं। लेकिन मुझे ये लगता है कि क्या उनके परिवार में बच्चे नहीं हैं या उनके परिवारों में रिश्तेदारों में कोई इस तरह की चीज़ें देखता है और इस तरह के शोज़ देखता है तो क्या उनके मन में विचार नहीं आते, या कैसे उन्होंने मतलब उनका खुद का परिवार है, उन्होंने तो अडॉप्ट भी किए हैं अभी, तो आप सिर्फ बिजनेस वुमेन के नज़रिए से चीज़ों को देख रहे हो कि बिजनेस कैसे, या आपको लगता है कि हिंदुस्तान का कल्चर या सोशल सिस्टम रेडी है इस तरह के कंटेंट के लिए, और आप डिसीजन मेकर हो क्योंकि कोई सेंसरशिप तो है नहीं वहाँ, तो आप आप परोस रहे हो, आप बहुत तेज़ी से आगे चल रहे हो, आपने टेलीविज़न के अंदर भी बहुत तेज़ी से आगे चले और लोगों ने आपको पसंद भी किया, लोगों ने आपको बुरा भला भी बोला, आपने रिस्क लिया, लोग मानते हैं आपके लिए, मतलब सारी प्रतिभा एक तरफ, लेकिन jawabdari किधर है, जिम्मेदारी किधर है। और घूम फिर के यही है कि आपको एक्सपोजर है, मुझे एक्सपोजर है कि ग्लोबली लोग कैसा कंटेंट एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते हैं, या लेकिन सब अपने सोशल और कल्चरल सिस्टम और फ्रेमवर्क के दायरे में चीज़ों को समझते हैं, अपनाते हैं और एग्जीक्यूट करते हैं। अब वही चीज़ें जब आप एक वेब सीरीज़ के अंदर एक सीन दिखाते हो कि एक सीन किसी वेब सीरीज़ में था कि वो पिताजी इंस्पेक्टर हैं और बच्चा बड़ा फैसिनेट होता है पिता पिताजी के रिवॉल्वर से, और वो रिवॉल्वर लेके अपना उसके दोस्त उसको परेशान करते हैं। और ये ये जो मैं आपको प्लॉट बता रहा हूँ ना, ये काफ़ी वेब सीरीज़ में देखने को मिल रहा है आजकल। ये प्लॉट किधर से आया है? ये यूएस में जो फन फायर गन्स वगैरह के केसेस होते हैं, बच्चे स्कूल में लेके जाते हैं, ये वहाँ से आया ना, वहाँ से आपने पिक किया। क्या रेलेवेंस है उसका इधर? और आ, क्योंकि वो पिक किया, वो तो खबर है, वो तो उस देश की खबर है, वो देश उससे जूझ रहा है उस तकलीफ से, उसको आपने यहाँ पिक किया। अब यहाँ पे बच्चे आपने क्या देखा, वो तो फैमिली के संग बैठ के आप देख रहे हो, आप रिवॉल्वर लेके जाओ पापा की स्कूल में, आपको कोई बुली कर रहा है, आपको कोई तकलीफ दे रहा है, बड़ा बच्चा स्कूल में, आप उसको दिखा दो गन, तो क्या आप क्या कम्युनिकेट, आप क्या लेके जा रहे हो समाज में? तो और ये दिक्कत वहाँ है कि मोबाइल पे कंटेंट है, यानी एग्जाम्पल के तौर पे कि आपके ही बेटे के पास दो मोबाइल हैं, आपकी जानकारी में एक है, एक उसके पास खुद के पास भी है, और वो क्या देख रहा है, उसको क्या समझ है, क्या उसका, क्या उसकी सोशल अपब्रिंगिंग जिस शहर का है वो, जिस परिवार का है, उसका परवरिश जैसा है, क्या वो तैयार है इस तरह के कंटेंट के लिए?
इसमें एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा लव जी कि हाल ही में भारतीय सेना ने, Indian Army ने एक सर्कुलर भी जारी किया जिसमें अब आर्मी को रिलेटेड अगर कोई वेब सीरीज़ बनती है, कोई ई कंटेंट तैयार होता है तो पहले आर्मी से परमिशन लेना होगी। आर्मी से रिलेटेड अब कोई कंटेंट जो है कोई प्रोड्यूसर डायरेक्टर नहीं बना पाएगा। तो आपको लगता है ये सही स्टेप है और आने वाले समय में और भी कई ऐसे समाज के अभिन्न अंग जो हैं, पहलू हैं, वो इस तरह का सर्कुलर दे सकते हैं ताकि पाबंदी लगाई जा सके, क्योंकि भारतीय सेना ने ये साहस तो दिखाया है यहाँ पर आगे बढ़कर।
सो, इसका देखिए कंटेंट क्रिएशन जैसे हम लोग हमेशा बोलते हैं ना, हम लोग पढ़े भी हैं, आप भी मास्टर्स करा है आपने भी, मैंने भी मास्टर्स किया है, जर्नलिज्म ब्रॉडकास्टिंग हम लोगों ने पढ़ी है, और कंटेंट क्रिएशन की jawabdari बनाने वाले पे पहले होती है और देखने वाले पे बाद में होती है। और सेंसरशिप तो एक कवर है, एक पुलिसिंग है, उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए। तो जो आप बता रहे हो ये केस जो था, ये इस पर लोग दो तरह की राय बनी थी, एक डेमोक्रेसी, एक राइट्स की हक है, मैं एक फ्री नागरिक हूँ इस देश का, और हाँ, और रिप्रेजेंटेशन की आज़ादी फंडामेंटल राइट्स में आता है वो, Right टू एक्सप्रेस, तो ठीक है वो है राइट टू एक्सप्रेस, कोई उसको उसको मिस इंटरप्रेट करके लोगों ने किया, बट वो अगर अगर इतना रोष और इतना ज़्यादा बैकस्लैश जिसको बोलते हैं मिला उस उस एपिसोड को, उस कहानी को, शो को, उस प्रोड्यूसर को, वो मिला क्योंकि वो सही था। आप कंटेंट क्रिएट करने के, या आपको मालूम था, ऐसा भी नहीं है आप आज आके प्रोड्यूसर नहीं बने हो, ठीक है, आप बाहर के देश से नहीं आए हो, आप यहीं पले बड़े हो, आपके अंदर वैल्यूज़ यहीं की हैं, और, और आप एक बहुत बड़े फिल्मी परिवार से हो और आप सालों से सक्सेसफुली कंटेंट क्रिएट कर रहे हो और आप बहुत बड़े हो। तो ऐसा नहीं है कि आपको समझ नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपकी टीम को समझ नहीं है। ये तरीके होते हैं पब्लिसिटी स्टंट, एक तरीके आप एक रिस्क लेते हो, एक कैलकुलेटेड रिस्क लेते हो कि चलो इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, पुलिस केस होगा, केसेस बनेंगे, तो आपके पास एक बहुत बड़ी लॉयर टीम होती है जो जिन जिनको जो आप जिनको आप काम पे लगा दोगे और वो लोग आपके लिए केस लड़ेंगे। लेकिन अब क्या हुआ, ये पब्लिसिटी स्टंट के चक्कर में अगर मैंने वो मैंने लिटरली मैंने न्यूज़ देखा तो मुझे पता चला कि ये शो कौन सा है और इसमें तो आपका फॉर्मूला सक्सेस हो गया, और मेरे जैसे के साथ कई सबके संग सक्सेस हो गया कि लोग अब जानने लगे आपका शो, लोग आपके प्लेटफॉर्म पे आने लगे। तो इस तरह की हरकतें गलत है, क्योंकि ये जो आप आर्मी जो मिलिट्री वाला पॉइंट बता रहे हो, ये कोड ऑफ कंडक्ट, ये एथिक्स, ये ब्रॉडकास्ट में लिखा गया है, ये जर्नलिज्म में भी है और कंटेंट क्रिएशन में भी है और सेंसरशिप जो ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्री फॉलो करती है टेलीविज़न के लिए उसमें भी है। आप नेशनल एम्बलम का यूज़, करेंसी का यूज़, गांधी जी का पिक्चर उसके ऊपर, इन सब के ऊपर पॉइंटर्स बने हुए हैं और आप नहीं कर सकते। आप आर्मी की यूनिफॉर्म, फेक यूनिफॉर्म आपको बनानी होगी, आप रियल यूनिफॉर्म डिपिक्ट नहीं कर सकते। और ऊपर से इस तरह का सीन, तो ये सोचा समझा पब्लिसिटी स्टंट है और कोई इसमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का कोई सवाल नहीं है और इस तरह इस इससे कोई बचा नहीं जा सकता। जो गलत है गलत है। मैं तो मानता हूँ कि बहुत अच्छा हुआ क्योंकि आपने एक रिस्क लिया, आपका तो फ़ायदा हो गया, लेकिन अब Indian Army या यूनिफॉर्म के ऊपर कोई भी इस तरह की काम नहीं कर पाएगा। ये टेलीविज़न में एग्जिस्ट करता है, ये फिल्म्स में एग्जिस्ट करता है। अगर आप लोगों ने, हम तो सालों से देख रहे हैं, एक डिस्क्लेमर लिखा हुआ आता है बाकायदा कि सारे नियम कानून को ध्यान में रखा गया है, कहीं पे भी तौहीन नहीं हुई है। क्यों क्यों फिल्म वाले फॉलो करते हैं? क्योंकि वो सीबीएफसी जाता है, वहाँ पे मिनिस्ट्री के रूल्स आते हैं, तो कोई रूल्स एग्जिस्ट करते हैं। आपने डिसाइड किया क्योंकि web series social digital platform के ऊपर कोई सेंसरशिप गवर्नमेंट की नहीं है, आपने डिसाइड किया कि अच्छा मैं ये रिस्क लूँगा लूँगी और मेरा इस इससे हल्ला मचेगा और इससे मेरा फ़ायदा होगा और प्रोपेगेंडा होगा। ये गैर जवाबदाराना हरकत आपकी थी।
अच्छा लव जी, बहुत सारी गंभीर बातें हो गई, अब थोड़ी सी हल्की बातें भी कर लेते हैं।
जी।
मुंबई और मिनी मुंबई में क्या अंतर पाते हैं और क्या लगता है कि भविष्य की मुंबई या इंडस्ट्री मिनी मुंबई में भी इस्टेब्लिश हो सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट कई प्रयास कर चुकी है, यहाँ पर फिल्म सिटी बनाने का प्रपोजल भी गवर्नमेंट के पास है और कई ऐसी लोकेशंस हैं जहाँ पर कई बड़ी फिल्में जो हैं शूट हो चुकी हैं। तो आपको लगता है कोई उम्मीदें हैं, कोई होप्स हैं इंदौर को लेकर, मिनी मुंबई को लेकर?
तो इस बात को हम इस तरह से कह सकते हैं कि अगर आज की तारीख में इंदौर से, मेरी जानकारी में, मेरे कॉलेज से मैं मान के चलता हूँ कि डेढ़ दो हज़ार बच्चे पंद्रह बीस साल में अपना करियर वहाँ पे इस्टेब्लिश कर चुके हैं। सो, मुद्दे की बात वहीं आती है कि खबरें हम सब पढ़ते हैं, खबरें सुनते बहुत हैं, पढ़ते भी बहुत हैं, उम्मीदें भी हमें बहुत दी जाती है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन और एग्जीक्यूशन कब होगा? हमारी आधी उम्र तो चली गई। इंदौर से मिनी मुंबई, यानी हम जब परवरिश हमारी हो रही थी तब से हम सुनते आ रहे हैं mini Mumbai. Mini Mumbai in terms of business, Indore is a Mumbai for MP state, okay. So किधर है रिजल्ट, किधर है? हम लोग जाते ही नहीं ना, हम लोग क्यों जाते हैं इंदौर छोड़ के मुंबई? अगर यहाँ सब होता तो इन, बहुत अच्छी बात है अगर हो जाए तो।
अच्छा, गवर्नमेंट से गुहार लगाएंगे क्या जो लोग स्टैब्लिश हैं मुंबई में, इंदौर के ख़ास तौर पर, वो इस तरह की कोई डिमांड करेंगे कि इंदौर में भी एक इंडस्ट्री स्टैब्लिश होना चाहिए ताकि जो युवा उड़ान भरता है मुंबई के लिए, उसे अगर मिनी मुंबई में वो इंडस्ट्री की ज़रूरत पूरी हो जाए उसकी, तो यहीं पर करियर भी बना सकता है।
जी।
और इंदौर को चूँकि पर्यटन की दृष्टि से भी, टूरिज्म की दृष्टि से भी एक अच्छा स्थान मिला है, तो ऐसे में ये भी हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। आप मांग करते हैं क्या?
मैं तो बहुत छोटा मुलाजिम हूँ और मेरे से मतलब इंदौर का हिस्ट्री, इंदौर के हिस्ट्री में चालीस पचास सालों से बड़े सीनियर राइटर, एक्टर्स रहे हैं बॉलीवुड में, मुंबई में, और सबने बहुत कोशिश करी है। खबरें यहाँ तक भी आती है, काफ़ी बड़ी प्रोडक्शन हाउसेज ने और काफ़ी बड़े एक्टर्स ने यहाँ पे रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करके रखा है। खबरें हैं, मुझे नहीं पता। ठीक है, अगर मेरी रिक्वेस्ट करने से फ़र्क पड़ता है कहीं तो मैं भी कर लेता हूँ रिक्वेस्ट कि डेफिनेटली हमारा तो आधा जीवन चला गया अपनी मातृभूमि से दूर रह के, तो कुछ अच्छा हो जाए आने वाली जनरेशन के लिए तो क्यों नहीं, क्यों नहीं। हर स्टेट कर रही है, हर स्टेट कर रही है, राजस्थान कर रहा है, बिहार कर रहा है, तो एमपी को भी करना चाहिए। बट कहीं पे ना प्रॉब्लम वही आता है कि हर चीज़ में पॉलिटिसाइजेशन, हर हर चीज़ में, हर डिसीजन के अंदर जो ब्यूरोक्रेसी आ जाती है और हर डिसीजन के अंदर थोड़ा ईमानदारी से जो एक कर्म करने की ज़रूरत है, एग्जीक्यूशन की ज़रूरत है, उसमें तो सर अभी हमारी इंडस्ट्री क्या मतलब हमारे देश में बहुत सारी चीज़ें उस पर चलती हैं, तो वहीं वहीं हम लोग पीछे रह जाते हैं।
ये बताइए आज के नौजवानों के लिए आपका सक्सेस मंत्रा क्या है? वो कौन सा सक्सेस मंत्रा है जिसको आपने अपने करियर में एग्जीक्यूट किया, फॉलो किया और आज इस मुकाम पर हैं, इस मंजिल को आपने छुआ है?
सर देखिए, मुकाम तो मुझसे भी काफ़ी सक्सेसफुल लोग हैं आगे पीछे, बट हर इंसान को अपनी क्षमता, अपने स्ट्रेंथ और वीकनेस पता होना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट वो है। और स्ट्रेंथ और वीकनेस को के मद्देनज़र उसको मॉनिटर करते हुए अपने स्ट्रेंथ पे काम करना चाहिए, अपनी वीकनेस पे काम करना चाहिए और उसके हिसाब से अपना रास्ता बनाना चाहिए। और देर इज़ नो शॉर्टकट, ये आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, दादा कैमरा कर रहे हैं ये भी जानते हैं। और हर इंसान जो अपने बलबूते पे, बिना अपने फैमिली सपोर्ट के, अपने बलबूते पे अपना करियर बनाता है, अपनी लाइफ बनाता है, वो जानता है कि सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता, कोई एक फार्मूला नहीं होता। आपको कर्म करते रहना है और आपको प्रोग्रेसिव रहना है लाइफ में। Because specially this industry is about the people who are progressive in life in terms of learning new skill set. आप वो करते रहोगे, आप इवॉल्व होते रहोगे। जैसे ह्यूमैनिटी कोविड से इवॉल्व हो रही है, वैसे ही हम लोग अपनी अपनी फील्ड में इवॉल्व होना ज़रूरी है। हम इवॉल्व होते रहेंगे, हम रिलेवेंट बने रहेंगे, हम रिलेवेंट बने रहेंगे तो हम किसी के काम आएंगे और इस तरह से हमारा करियर ग्रो करता रहेगा। और जिसको जिस दिन लगता है कि मुझे सारी सरस्वती मिल गई है, मुझे सारी लक्ष्मी प्राप्त हो गई है, उसका उस दिन से पतन शुरू हो जाता है। ये मतलब मैंने अपने पूर्वजों से, अपने फैमिलीज़ में ये सीखा और अपने एक्सपीरियंस में ये सीखा है। तो जिस दिन जिसने सोच लिया कि मैं अब ज्ञाता हूँ सर्वश्रेष्ठ, उस दिन से उनका टाइम पतन शुरू हो जाता है। तो प्रोग्रेसिव रहना ज़रूरी है और कर्मठ होना ज़रूरी है मेरे भाषा में तो।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत सारा समय दिया। तो ये लव पालीवाल वो चेहरा जो कि मिनी मुंबई से उड़ान भर के मुंबई की माया नगरी में इंडस्ट्री में एक अलग अपनी अपना केवल पहचान बनाए हुए हैं, बल्कि किस तरह से इस कोविड काल ने इंडस्ट्री को एक नई दिशा दी है, कैसे हमें इवॉल्व होना पड़ेगा, आने वाले कल की तमाम चुनौतियों को, तमाम चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना होगा, और साथ ही साथ एक वेब सीरीज़ का जो बड़ा मुद्दा है जिसे लेकर समाज में चिंतन और मनन और मंथन ये तीनों चल रहे हैं, उस पर भी उन्होंने बेबाकी से अपनी राय रखी और साफ तौर पर कहा कि एथिक्स तो यहाँ पर बने हुए हैं, लेकिन शर्त है कि उसे जो तमाम बनाने वाले फिल्मकार हैं, जो डायरेक्टर हैं, जो प्रोड्यूसर हैं, जो क्रिएटिव डायरेक्टर्स हैं, उनकी जिम्मेदारी है और इंडस्ट्री में हर काम करने वाले बाशिंदे की अपनी एक जिम्मेदारी होती है। यदि उसका वो सही तरीके से निर्वहन करता है तो ज़रूर हम समाज को एक सकारात्मक और सही दिशा में ले जा सकते हैं। और शायद यही काम है रुपहले पर्दे का भी, टेलीविज़न स्क्रीन का भी, और वर्तमान दौर में इंटरनेट की तरंगों पर तैर रही तमाम वेब सीरीज़ का भी। एमपी न्यूज़ पर लगातार खबरों का काफिला इसी तरह से रफ्तार पकड़ते रहेगा। फिलहाल दीजिए इजाज़त, कैमरा पर्सन अरुण यादव के साथ महेंद्र सिंह, एमपी न्यूज़, इंदौर।